तो आज हम बात करने वाले हैं Boya m1 माइक की बारे में, जो कि मेरी खराब हो चुका है, यह जो रूम है इसमें बहुत चुगा रहते हैं ठीक तो उन्होंने क्या किया मैरे माइक का जो ऊपर का जो नहीं आने देता है, वो खा गया है ठीक है दूसरा आपको लेना है है कि व्योंपाति को इसे इसको प्लेर से प्लेर सोच कंच कर दिए और इतना कट करना है जिसमे की अरप में एगे अब हम चली इसको cut कर लेते हैं, cut करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का यह हो जाए गाटिक है, यह अब देख सकते हैं, यह cut हुआ है, आगे का, ठीक है, तो यह कुछ ले लेते हैं, और यहां जो ऊपर का side है, यहां पे हम कुछ भी ले लेते हैं, कुछ भी आप black side का, black color क यह कोई भी color का प्लास्टिक ले लेना है, और गोल उसको cut लेना है, cut करने के बाद उसको यहां पे ऐसे डाल के fabric से चिपका देना है, ठीक है, चली हम कर लेते हैं, यह मेरा हो गया, ठीक है, अब यह आपका ready हो गया है, और यह जो आपको hole दिख रहा है, इसमें आपको mic को fit कर देना है, चली हम fit कर लेते हैं, तो यह हमारा mic है, और इसको आराम से हम इसको अंदर डाल देते हैं, और यह आपको इस तरह से इसको cut करना है, ताकि इसमें एकदम आराम से tight, थोड़ा सा tight fit हो, ठीक है, ताकि आपको कुछ family की जरूरत ना पढ़े, आराम से उसमें हो जा प्लास्टिक लगा हुगा है, उसमें मैंने छोटा छोटा होल कर दिया, ताकि अवाच आसानी से अंदर जा से ठीक है, तो अब इसको लगा के check कर लेते हैं, तो यह मेरा लग गया है, तो अभी जो आप वीडियो देख रहे हो, वो इसी माइक से recorded है, जो इसका voice है, इसी बखोड हो रहा है, और वही माइक है, तो आपको सिबूहनी से कुछ नी करना, जब आगे का कुछ भी टूट जाता है, तापको सिभली से एक की इसको लेना है, वेप्यतिकल मेडिसीन का डब्बा लेना है और उसके ढखकन का यूज करना ठीकám, पांच रूपए में आपका जो माइक है 600 रुपे का वो बन जाए एक देम अच्छी तरीके से अब देख सकते हैं कोई भी नुआज नहीं है कुछ भी नहीं है एक देम अच्छा खास आपको किलियर आवाज आ रहा होगा ठीक है